यहां पर कोई वैदिख बुआया हैं यहां जी वैदिक बताएं क्या करना चाहते हैं नमस्ते राधने जोकी बुद्ध्ध के बारे में कुछ जानना दो कुछ कोसंस है तो उससे पहले मैं अपसे पूछ लेता हूं कि आप मतलब क्या आप खुद को बुद्धिस्ट कहते हैं या एक है कोई कुछ भी नहीं करता है आप समझ नहीं है बुद्ध जाम की से लिए आप ऐसा बूल रहे हैं आप अपना पुश्चन रखिए आप लिख क्या है क्या मतलब है वैदिक का ठीक है मैं पूछ लेता हूं यह जो मतलब आप लोग भी ऐसा कहते हैं और नरेंद्र मोदी और अरंतम्माली ने भी ऐसा कहा है कि हम बुद्ध के भूमी से आया है केम फ्रम लैंड अफ बुद्ध ऐसा लिखते बोलते हैं ठीक है लेकिन आप यह बात आपको भी पता है कि बुद्ध जो है वो नेपाली है नेपाल में पैदा हुए है अच्छा तो मतलब आप इंडियन क लए कि लए कि वहां पर कहीं लिखा हुए कि है नेपाल में पैदा हुए है हम पोच रहे हैं कि जिस encryption के आप हवाला दे रहे हैं क्या उसमें लिखा है ये बात कि वो नैपाली है नैपाल में पैदा हुए बताईए जी जितना मैंने पढ़ा है उसके इसाब से बता है आपके पास प्रूफ है जो भारत में राम मंदिर के लिए रथयात्रा सुरू किये थे वो तो पाकिस्तानी है यह बात आपको पता है वो क्रेडिट की का है का है अलग बात है भारत में इसके पहले जो प्रधान मंत्री थे मन मोहन सिंग जी थे दो सल भारत के प्रधान मंत्री थे वी पाकिस्तानी है यह बात आपको पता है नहीं पता है आपको भारत में पाकिस्तानी लोग जो है भारत के प्रधान मंत्री बन ज पाकिस्तान 1947 तो 1947 से पहले जो लोग वहां पे थें पाकिस्तानी कहलाएंगे तो जब नैपाल का गठन नहीं हुआ था तो उसमें रहने वाले लोग तब क्या कहलाएंगे पाल कब बना है वह जो इंसक्रिप्शन जिससे आप बूल रहे हैं कि उसमें कहीं नैपाल नाम आया है जहां पर प्रड़ा वहां पर कहीं पर क्या यह बात लिखी है कि वह नैपाल जगह है नैपाल राष्ट कब अस्तितों में आया है नैपाल एक इंडिपेंडेंट बेस है सुरू से इसलिए इंडिपेंडेंट जिवान नहीं मना जाता है वह जिस इंस्क्रिप्शन के आप बात कर रहे हैं क्या उसमें नैपाल नाम आया है नेपाल कुछ अलग नाम होगा उस देश का लेकिन अभी वह नेपाल है अचा अच और शुबही तो चैनीज हो जाएंगे यह बताईए सिवा किस माउंटें पे रहते हैं क्या कौन से माउंटें किस परवत पे रहते हैं आपके शंकर भगवान कहल ने आपके लोगिक के अनुषार तो चैनीज हो गया है हुए कि नहीं हुए आपके लोगों ने अपने शंकर भगवान को चाइनीज बना दिया ताकि ये बुद्ध को नैपाल में जन्मा हुए बता सके ये इनका अच्छा आप इस्वर मानते हैं रामकृष्ण मानते हैं आपके राम और क्रिष्ण का प्ता आपको कैसे चला कि राम नाम का कोई व्यक्ति है किष्ण पता चला हम लोग को सबूत मिले उस लिपी और भासा में लिखे हुए मिले जो भारत के लोग नहीं पढ़ते थे पुरानी खुदाई हुई जमीन से खुदा लिखे हुए प्रमाण मिले चित्र मिले आज भी कहीं कुछ खुदता है तो बुध ही बुध मिलते हैं देश वीद हमको उन से पुरातुक शबूतों से पता चला आपके राम और कृष्णत थे इसका पता आपको कैसे चला बताईए राम कृष्णत के बठा़क है या उनको कोई मान रहा है, तो देख सब को दिख रहा है कि कौन भाग रहा है, सब को दिख रहा है, आपको कैसे, देखें, एक मिनाट, सब लोग दिख रहा है कि कैसे भाग रहा है, जैसे सबूत की बात आ गई, आपने कहा कि जैसे बुध को जानते हो, हमने बता दिया कि बु पूछा हमें, लोगों ने उनकी भी deepest ideology स्विकार की होगी, देश एव कहींना कहीं उनकी भी deepest ideology होगी। जहीं तो पुछा हम Нे कि आ到底 कहा जो हुनते, जैसे बुद्ध को मानते थे तो बुद्ध की मूर्तियां और बना दी, स्थूप बना दी हैं, राम कृष्ण को मानते होंगे तो उनके भी स्थूप मूर्तियां कुछ तो बनवाए ही होंगे मंदिर उंदिर, तो ऐसे कहां सबूत मिलते हैं, यही तो पूछा आमने, आप लोग देख चुकते हैं कि यह रभी गुपता बूरी तरह से एक्सपोज हो चुका है इसने संकर भगवान को अपने चाइनीज भोसित कर दिया सब लोग देख सकते हैं यहांपे कि बुरी तरह एक्सपोज हो चुका है और हमने पूछाए कि अगर बुद्ध अगर नैपाली थे देखें कहानी यहां पर चलती नहीं है कों डरा है सब को दिख रहा है सब लोग देख रहा है कि कों डर गया है यह व्यक्ति के पास जबाब नहीं है कि दिखा सके कि कईसे नैपाली पह रहा है आप दिखाए न ा आप आप हमें दिखा दीजिए सबूत कि नैपाल कहा लिखा हुआ है उस पर हम माल लेगे आप वहां सबूत दिखा दोना आप वा वत दौत दिखा दो हम lithium polis सब लोग देखे इस बंदे ने अपने शंकर भगवान को चाइनी जुगोसित कर दिया लेकिन ये बंदा ये नहीं दिखा पाया कि जो बार-बार ये बोल रहा था कि लुंबनी में मिला है कहीं भी उसमें नैपाल लिखा हो ये इसने नहीं दिखा पाया अब हम जो हैं इंस्क्रिप्शन खोलते हैं सीधे जो हैं हम इंस्क्रिप्शन खोलते हैं कि भाई देखें उसमें कहां पे लिखा हुआ है नैपाल लिखा हुआ बागना मत यहीं पर नाभी बैग्राउंड में किये हैं क्योंकि ये बंदा हर बात पे बोल रहा है बिना किसी सकते ना जब तक आप सबूत नहीं दिखाएंगे कैसे साबीत होगा जब सबूत का आपको सबूत दिखाना पड़ेगा आप एक जगह दिखा दो जैसे अभी जब पूछा गया कि सीव क्या नैपाली है तब भड़ा क्या था है का है आप गलत ख़वर पहला रहे हो मिसिंट्परेशन कर रहे हो अखुद बोल रहा है कि उचाइनी जह है बताईए यह देखें यह इंस्क्रिप्शन है यही है रुमन देई रुमन देई इंस्क्रिप्शन यही है तो आए भई कि बताईए आप हमें कहां गया यह भाग नहीं है यह देल्टव है कि अधियाव यहाईंशकार का पाईल किया हुआ है सारे जितने समराटसों के inscription है, उसको एक सांध cardio compile क्या गया है और यह text लिखा गया है कि उसपे क्या-क्या लिखा हुआ है और नीचे संस्कृताईच करके भी लिख दिया गया है ताकि जिसको संस्कृत आताओ संस्क्रिट में समझ लेगा, इसको पाली आता हो पाली में समझ लेगा तो इस inscription में यह कहां लिखा हुआ है कि नैपाल में था अभी आपने एक बात कही थी कि 1947 से पहले जब पाकिस्तान नहीं था तो वहां जो लोग जनम लेते थे उनको हम भारतिय कहते थे तो उसी तरह से यहां पे नैपाल कहां लिखा ह हुआ है कईसे सावीत होगा कि उस समय में जहां पर जनाम हुआ था उनक्त सामय में था इक्की से सावीत होगा मतलब आप क्या मानते कि परवत चाइना ने कब जा किया है यह बता जीए ना आप नहीं है तो काहे जब अरज आप मिस इनफॉमेशन फैला रहा है फिर पाकिस्तान भी तो 1947 के बाद से पाकिस्तान बन गया है उसे पहले यह तो भारत था हम कई से माले आचा समराट असोक भी नैपाली थे क्या सवाल क्या पूछ रहा है जवाब क्या दे रहे हैं हम जब तक निसकर्स नहीं निकलेगा पता किसे चलेगा कौन जूट बोल रहा है यह इंस्क्रिप्शन कौन लिखवाया था यह बताओ पहले इंस्क् जंद की कहानी यह जो रवी गुपता है यह क्या क्वता रहा है वहाँ पर जाके लिखवा कि आये थे इससे तो यह पता चलता है कि समराट असोक के छेतर में था यह कभी नैपाल था यह नहीं वो तो उनके अधीन में था यह जंबू दीप का सासन था यहां पर उन्होंने क यह कह रहा हैं कि लुम्बनी गाम में शाक्यमुनी बुद्ध का जनम हुआ है और इसलिए टेक्स जो है जो वन बटे छट्थे भाग लगता था वहाँ वन बटे अठा भाग लगेगा यानि हम यहाँ पे टेक्स का छूट दे रहे हैं क्योंकि यह गाम जो है बुद्ध का जन अस्थान है तो हम यहां से कम टेक्स लेंगे अब एक राजा जो है किसी जगह से कम ले रहा है इससे तो साप साप पता चलता है कि राजा वहां गया नहीं है बलकिल वो उसके छेत रका है टेक्स का रिलक्षेशन दे रहा है यानि वो उसके अधीन में है तो हम कई से मान ले तो हम आपकी बात क्यों सुने और लुंबनी वैसे भी मात्र 8 किलो मीटर भारत के बोर्डर से उधर है और वो भी अंगरेजों के समय में बोर्डर का निर्धारन हुआ नहीं तो वो छेत्र तो ऐसे ही छुड़ रखा था वो भी आप लोगों की गलती है इन लोगों की गलती ह होता बोर्डर बनाओना के रखे होते तो वो भारत का हिस्सा होता छोड़ दिया था वह इसे ही जो पर सीमा का निर्धारन हो गया उधर चल गया जब पता चला कि अच्छा वहां पे सिलालेक मिले इंस्क्रिप्शन मिले वो तो वहां है आज मारा मारी कर रहे है बीदेस में करते आज रोना पड़ रहा है इनको तो यह सब लोग आप यहांपे देख सकते हैं कि यह कहानी है और यह यहांपे बूरी तरह से फस चुके हैं यहां सब लोग साफ-साफ देख सकते हैं कि यहांपे आठवे भाक्टिक्स का रिलिक्षेशन दिया था शमराठ असोक ने या असल उस समय नैपाल नाम का कोई राष्ट नहीं था, आज की डेट में वो हिस्सा नैपाल में गया है, मात्र आठ किलोमीटर ही तो अंदर है नैपाल में, इन लोगे गल्ती के कारण है, इन लोगों ने केर ही नहीं किया, ये तो अंग्रेजों के समय में मारा मारी जब पता च यानि बुध जम्बू दीप के ही थे, जम्बू दीप में जन्यत्य भारत के हिस्सा था, बाद में आप काठचाट के बठवारा करके जिसको मन करे पाकिस्तान को दो, भंगला तेसको दो, जहां जिसको मन करे वहां दो, हमको उससे क्या मतलब है, लेकिन जब उनका जनाम अब सबसे खास बात क्या है कि इस बंदे के लेबल देख लिए इस गुपता का, या ब्रामण ही था, गुपता लिखके आया होगा जो भी, इसकी हालत ये देखिए कि इसने अपने शंकर भगवान को चाइनीज गोसित कर दिया, मतलब इनको अपने भगवान की चिंता नही लेकिन बुध की चिंता है कि बुध को किसी तरह कुछ बोल दे, देखा आप लोगों ने, बुध को कुछ बोल दे, ये इस बंदे की चिंता थी, तो ये बुरी तरह से यहां पे फ्लॉफ हो गए, बुरी तरह से फस गए, सबूत नहीं दे पाए, और ये बुरी तरह से मतलब इन लोगों का लेवल वहां तक पहुच गया है कि ये अपने देवी देव थाओं को फासी चढ़ा देंगे कि जाए निच कह देंगे कुछ भी कह देंगे कि बुझो को कुछ कह सके जोए पोए जो है लिखते हैं अकल बड़ी की भैस फॉर वेदिक वाय इट्स भैस देखिए सब लोग मजे ले रहे हैं